दोस्तों, मेरे पास Samsung Galaxy A71 का एक नया कलर वेरिएंट आ चुका है और इस वीडियो में मैं आपको इस स्मार्टफोन की एक तो unboxing करके बताने वाला हूं और ये जो स्मार्टफोन है इसके फीचर्स और परफॉर्मेंस के बारे में भी बताने वाला हूं। काफ़ी इंटरेस्टिंग स्मार्टफोन है और इंटरेस्टिंग फीचर्स के साथ में आता है। वैसे दोस्तों, इसमें एक और यूनिक प्रकार का फीचर Samsung ने ऐड किया हुआ है जिसका नाम है alt z life. अब ये alt z life का मतलब क्या है? ऑल्टरनेट जेन जी, मतलब कि alternate life of Gen Z. हर एक जो व्यक्ति होता है उसके दो लाइफ होते हैं, एक तो होता है private लाइफ और एक होता है पब्लिक लाइफ। और हमारा जो स्मार्टफोन होता है आमतौर पे उसमें हम दोनों इन्फॉर्मेशन रखते हैं। private लाइफ का जो इन्फॉर्मेशन है वो भी होता है और पब्लिक इन्फॉर्मेशन भी होता है। और कभी-कभार ऐसा सिचुएशन आ जाता है कि हमें जो स्मार्टफोन है किसी और को देना पड़ता है या फिर कोई आपसे आपका स्मार्टफोन मांगता है और मजबूरी में आपको वो जो स्मार्टफोन है आपका उसे देना पड़ता है। वैसे सिचुएशन में एक डर रहता है कि आपका जो private इन्फॉर्मेशन है उस स्मार्टफोन में वो कहीं वो जो व्यक्ति है देख ना ले। तो ये जो alt Z life feature Samsung ने दिया हुआ है ऐसे सिचुएशंस में बहुत ही काम में आता है। चलिए सबसे पहले मैं आपको इसकी unboxing करके बताता हूँ, देखते रहिए। तो दोस्तों, ये है Samsung Galaxy A71 smartphone, वही सेम A71 smartphone है नए कलर में। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इसकी unboxing करके बता देता हूँ। ये eight G B one twenty eight G B वाला वेरिएंट है और haze crush silver colour variant है। तो बॉक्स में आपको सिम ट्रे इजेक्टर पिन मिलेगा, quick start guide, regional lock guide, warranty card, साथ में सिलिकॉन केस भी दिया हुआ है। और ये देखिए, ये है हैंडसेट हेज क्रश सिल्वर, इस प्रकार का दिखता है। वैसे बिल्ड और फिनिशिंग काफ़ी बढ़िया किस्म की लग रही है और ये जो कलर है काफ़ी इंप्रेसिव किस्म का है, इस पर पैटर्न भी दिया हुआ है। इसके अलावा बॉक्स में आपको वायर्ड ईयरफोन भी मिलने वाला है और साथ में USB type C to USB type C data cable दिया हुआ है और ये 25 वाट चार्जर बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, USB type C port के साथ में आता है। तो दोस्तों, ये है Samsung Galaxy A71। इसका जो नया कलर है काफ़ी इंप्रेसिव किस्म का है और देखिए किस प्रकार से टेक्सचर्स भी दिया हुआ है। जो फ्रेम है उसे भी सिल्वर कलर दिया हुआ है, तो ओवरऑल काफ़ी इंप्रेसिव लग रहा है ये देखिए। और स्पेसिफिक लाइटिंग कंडीशन में इस प्रकार से ये शाइन होता है। चलिए मैं आपको फटाफट ये जो स्मार्टफोन है A71 इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में बता देता हूँ। इस हैंडसेट का वजन है 179 ग्राम्स। जो बैक है और जो फ्रेम है पॉलीकार्बोनेट मटेरियल से बना हुआ है और जो स्क्रीन है इस पर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 प्रोटेक्शन दिया हुआ है। वैसे ये 6.7 इंचेस का स्क्रीन है, सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले है, फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में आता है। ये Samsung One UI 2 run कर रहा है जो एंड्रॉयड 10 बेस्ड है। कैमरा की अगर बात करें तो रियर साइड पर 64 मेगापिक्सल, 12 मेगापिक्सल, 5 मेगापिक्सल और 5 मेगापिक्सल के क्वाड कैमरा सेटअप दिया हुआ है। 4K एट 30 FPS में शूट कर सकता है। इसमें EIS भी दिया हुआ है, electronic image stabilization smooth shots के लिए।
फ्रंट कैमरा 32 मेगापिक्सल का है। कैमरा की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। मैंने A71 का रिव्यू किया है, उसमें आप चेक कर सकते हैं। उसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस हैंडसेट में सिंगल टेक फीचर भी है जो मल्टीपल फोटोज़ और वीडियोज़ शूट करता है और आपको इस प्रकार का आउटपुट मिल सकता है। ये देखिए, कुछ शॉट्स हैं जो अलग अलग एंगल से इसने कैप्चर किया हुआ है और कुछ वीडियोज़ भी है और यहाँ पे देखिए एक ब्लैक एंड वाइट शॉट भी है। तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर है। Samsung Galaxy A71 का जो कैमरा है इसमें और भी फ्लैगशिप फीचर्स दिया हुआ है, जैसे कि night hyperlapse, custom filters, smart selfie angle जो automatically wide angle selfie mode में स्विच करता है जब ज़्यादा लोग होंगे फ्रेम में, quick video option, camera button को प्रेस करके होल्ड कीजिए और रिकॉर्डिंग शुरू कर देगा। और इसमें एआई गैलरी जूम फीचर भी दिया हुआ है। इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया हुआ है, फेस अनलॉक का भी ऑप्शन है, 4500 एम एच की बैटरी है और साथ में 25 वॉट का चार्जर बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। जहां तक प्रोसेसर का सवाल है, इसमें Qualcomm Snapdragon 730 8nm octa core processor का उपयोग किया गया है, जो कि आपको बहुत ही स्मूथ और एफिशिएंट परफॉर्मेंस देने वाला है। इस हैंडसेट में नॉक्स सिक्योरिटी सिस्टम भी दिया हुआ है, जो कि डिफेंस ग्रेड सिक्योरिटी सिस्टम है, और इसके अलावा अलाइव इंटेलिजेंस फीचर भी दिया हुआ है, जो कि मेड फॉर इंडिया फीचर है। अलाइव इंटेलिजेंस में स्मार्ट क्रॉप है, जहां पर एआई ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करता है कि जब आप स्क्रीनशॉट लेते हैं तो किस एरिया को क्रॉप करना चाहिए, और यूजफुल कार्ड्स है जो कि आपका जो मैसेजिंग एप्लीकेशन है उसे ऑर्गेनाइज करता है, जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है आपको आसानी से मिल जाता है। नॉर्मली दूसरे स्मार्टफोन्स में आपको सर्च करना पड़ता है, जैसे कि कब आपको क्रेडिट कार्ड का पेमेंट करना है वगैरह वगैरह। ये जो यूजफुल कार्ड्स है ऑटोमेटिकली आपको बता देगा कि कब आपको क्या करना है। और फाइंडर फंक्शन भी है। अभी जो फाइंडर फंक्शन है इसका उपयोग करके आप सर्च कर सकते हैं डिवाइस लेवल पर, मतलब कि जो सर्च पैरामीटर है वो जितने भी एप्लीकेशंस आपने स्मार्टफोन पर इंस्टॉल किए हैं उनमें भी सर्च करने वाला है। मतलब कि system level search plus application level search दोनों को मिला के आपको बढ़िया रिजल्ट्स मिल जाएगा। और ऑफकोर्स मल्टीलिंगुअल कीबोर्ड भी अवेलेबल है ऑटो डिटेक्शन और प्रेडिक्शन के लिए, जो मल्टीपल लैंग्वेजेस सपोर्ट करता है। चलिए मैं आपको प्राइसिंग के बारे में बता देता हूँ। A51 का जो सिक्स जी बी वेरिएंट है उसका नया प्राइस है twenty three thousand nine hundred and ninety nine rupees. Cashback आपको मिल सकता है वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। और एट जी बी वेरिएंट नया प्राइस है twenty five thousand nine hundred and ninety nine rupees, one thousand five hundred rupees का कैशबैक है। A71 का जो नया प्राइस है एट और वन ट्वेंटी एट जी बी वाला जो वेरिएंट है उसका है thirty thousand nine hundred and ninety nine rupees. आपको एडिशनली टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का कैशबैक मिल सकता है अप टू फिफ्टीन अगस्त। इसके अलावा कैशबैक ऑफर्स का जो ऑल्टरनेटिव है वो है अट्रैक्टिव ई एम आई ऑप्शंस, उसके लिए भी आप जा सकते हैं। तो दोस्तों ये था in general quick overview of Samsung Galaxy A71। लेकिन अब बात करते हैं उस इंटरेस्टिंग फीचर की जो Samsung ने इस स्मार्टफोन पर ऐड किया हुआ है। और ये जो फीचर है खास करके ये जो power button है इसके साथ में काम करता है। आपको ये जो power button है इसे दो बार प्रेस करना है और ऐसा करने से आपका जो स्मार्टफोन है स्विच कर लेगा पब्लिक टू private या फिर private टू पब्लिक। इतना आसान है। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि जो alt z life feature है इसे आप किस प्रकार से सेटअप कर सकते हैं। लेकिन उसके पहले मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि जो Samsung Galaxy A71 smartphone और जो A51 smartphones हैं, अगर आप इनका उपयोग कर रहे हैं, आपके पास जो स्मार्टफोन है उसमें आपको सॉफ्टवेयर अपडेट मिल गया होगा या फिर आ जाएगा। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि जो alt z life है इसे आप किस प्रकार से सेटअप कर सकते हैं और ये किस प्रकार से काम करता है। सबसे पहले तो आपको सेटिंग्स में जाना है और जो secure folder ऑप्शन है इसमें जाके आपको उसे एक्टिवेट करना है, फर्स्ट थिंग। तो ये जो secure folder सेटिंग है इसमें एक क्विक स्विच ऑप्शन दिया हुआ है और ये है बटन, power button, जिसका उपयोग करके आप क्विकली स्विच कर सकते हैं private टू पब्लिक या फिर पब्लिक टू private. तो यहाँ पर जो की है इसका ऑप्शन दिया हुआ है quick switch to secure folder. ये जो डबल क्लिक करते हैं हम power button को, ये बेसिकली अब क्विक स्विच करेगा secure folder में। बाय डिफ़ॉल्ट ये डिसेबल रहता है, मतलब कि अगर आप इसे डबल क्लिक करेंगे तो हो सकता है कि बिक्सबी लॉन्च हो या फिर जो कैमरा एप्लीकेशन है वो लॉन्च हो। तो इसे आपको सेट करना है quick switch to secure folder, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये मैंने सेटअप कर दिया है। अब ये जो फ़ोन है नॉर्मल पब्लिक मोड में चल रहा है, मतलब कि कोई भी ये जो कंटेंट है देख पाएगा। लेकिन अगर मैं यहाँ पर डबल क्लिक करूँ तो अब ये secure folder में चले गया है, ये देखिए यहाँ पर। और एक और चीज़, यहाँ पर आपको ये आइकन मिलता है, आइकन दिखता है इनफैक्ट। तो जब कभी आपको ये आइकन दिखेगा, मतलब ये कि ये जो alt z life है ये एक्टिव है और आप सिक्योर मोड में हैं। और यहाँ पर देखिए, मतलब ये कि ये जो alt z life है नॉक्स पावर्ड है। तो बेसिकली जो secure folder है इसे आप एक तरीके से जो स्मार्टफोन है इसका ही एक सेकेंड कॉपी समझ के चलिए, उससे समझने में आसानी हो जाएगी। ये देखिए मैं सिक्योर मोड में हूँ और मैं सबसे पहले कैमरा एप्लीकेशन को रन करता हूँ, इससे समझने में आसानी हो जाएगी। मैं secure folder मोड में हूँ, कैमरा का उपयोग कर रहा हूँ और ये मैंने फ़ोटो खींचा हुआ है। ये एक तरह से कह सकते हैं कि मेरा इंपॉर्टेंट फाइल है, हो सकता है कि मेरा पैन कार्ड हो या फिर बैंक स्टेटमेंट हो। तो ये मैंने स्टोर करके रखा हुआ है secure folder मोड में और यहाँ पे देखिए आईएमपी लिखा हुआ है। और मान लीजिए मेरे पास कुछ ऐसे पेपर्स है या डॉक्यूमेंट्स है या कुछ ऐसे पिक्चर्स हैं जो मेरे लिए इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, तो मैं उसे जो नॉर्मल फ़ोटो मोड है secure folder के बाहर वहाँ पर जाके मैं इसे शूट कर सकता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर ये फ़ोटोज़ मैंने शूट कर लिया है। अगर मैं यहाँ पर गैलरी में जाऊँ तो यहाँ पे देखिए नॉट सो इम्पॉर्टेंट फ़ोटो जो है, जो कि मैंने नॉर्मल मोड में शूट किया हुआ है, वो अवेलेबल है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर डबल क्लिक करूँ तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट फाइल्स है वो ही विजिबल है। तो इस प्रकार से मैं इजीली स्विच कर सकता हूँ। अब ये सिस्टम क्यों दिया हुआ है? ये इसलिए दिया हुआ है कि कभी-कभार ऐसा होता है कि आपका जो स्मार्टफोन है आपको फ्रेंड को देना पड़ता है या फिर किसी फैमिली मेम्बर को देना पड़ता है। तो मान लीजिए अगर मैं secure folder मोड में हूँ और इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स देख रहा हूँ और कोई मुझसे ये स्मार्टफोन मांगता है तो मैं उसे देते समय यहाँ पर डबल क्लिक करके उसे दे सकता हूँ। तो ये जो स्मार्टफोन है अब ये पब्लिक मोड में आ गया है। जो मेरा इंपॉर्टेंट फाइल्स है वो जो व्यक्ति है वो देख नहीं पाएगा। तो एक इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। जब आप secure folder मोड में रहते हैं, यहाँ पर अगर आपने देखा होगा जब मैं स्विच करता हूँ और यहाँ पर फिर से स्विच कर रहा हूँ तो एक सिक्योरिटी लेयर नहीं है। वो जो सिक्योरिटी लेयर है उसे आप अगर आप इनेबल करेंगे तो अच्छा होगा। उसके लिए आपको सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पर जो ऑटो लॉक secure folder है, यहाँ पर देखिए अब यहाँ पर इसका जो सेटिंग है ये है व्हेन स्क्रीन टर्न्स ऑफ। तो अगर मैंने इसे डबल क्लिक करके किसी को दे दिया और उसने अगर स्क्रीन को ऑफ नहीं किया है तो फिर वो मेरा जो secure folder है अगर उसको इसके बारे में पता है, alt z life के बारे में पता है, तो वो इजीली जा सकता है। इसलिए या तो आप इमीडिएटली ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए या फिर इनमें से कोई भी ऑप्शन जो है, मेरे ख्याल से जो इमीडिएटली ऑप्शन है वो बेस्ट रहेगा। लेकिन फ़िलहाल मैं व्हेन स्क्रीन टर्न्स ऑफ को मैंने सेट किया हुआ है क्योंकि मैं बार बार आपको दिखाने वाला हूँ, इसलिए मैं नहीं चाहता हूँ कि बार बार मैं जो सिक्योरिटी ऑप्शन है उसे यूज़ करूँ। तो अब मैं आपको एक और सिनेरियो बताता हूँ। मैंने यहाँ पर यूट्यूब ऐड किया हुआ है secure folder में। वैसे अगर आपको कोई एप्लीकेशन ऐड करना है तो ऐड ऐप में जाके डाउनलोड फ्रॉम प्ले स्टोर में जाके आप जो एप्लीकेशन है उसे यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। तो जो भी एप्लीकेशन यहाँ पर आप इंस्टॉल करेंगे secure folder में होगा। और अगर वही सेम एप्लीकेशन जो नॉर्मल फोल्डर है, मतलब कि ये वाला पब्लिक व्यू, अगर यहाँ पर है तो वो अलग तरीके से काम करने वाला है। तो मैं यहाँ पर फिर से आता हूँ यूट्यूब। तो ये देखिए ये है यूट्यूब का एग्जाम्पल। मैं एक secure folder में हूँ और वहाँ से मैं यूट्यूब रन कर रहा हूँ, एक मूवी देख रहा हूँ मैं बेसिकली। और मान लीजिए मैं नहीं चाहता हूँ कि दूसरे लोगों को पता चले कि मैं ये मूवी देख रहा हूँ, तो मैं इमीडिएटली स्विच कर सकता हूँ डबल प्रेस यहाँ पर, और ये देखिए वही सेम एप्लीकेशन यूट्यूब एप्लीकेशन जो पब्लिक मोड है उसमें शुरू हो चुका है। और मान लीजिए यहाँ पर मैं Samsung S20, मेरा ही Samsung S20 का रिव्यू देख रहा हूँ। चलिए फिर से स्विच करते हैं। ये लीजिए अब मुझे पिन मांग रहा है, तो यहाँ पर मैं इस प्रकार से स्विच कर सकता हूँ बड़ी आसानी से। ये देखिए, तो ये जो फीचर है खास करके बहुत सारे सिचुएशंस में काम में आ सकता है। मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ। मैं यहाँ पर फिर से जो secure folder मोड में जाता हूँ और यहाँ पर मैंने एक एप्लीकेशन डाउनलोड किया हुआ है, भारत मैट्रिमोनी। मान लीजिए अगर आप आपका लाइफ पार्टनर सर्च करना चाहते हैं और आपके घर वाले भी सर्च कर रहे हैं, लेकिन आप घर वालों को बताना नहीं चाहते हैं कि आप भी अपनी तरफ से सर्च मार रहे हैं, तो उस सिचुएशन में जैसे कि भारत मैट्रिमोनी जो ऐप है उसे मैंने यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया है। अब ये जो ऐप है ये जो नॉर्मल मोड है, पब्लिक मोड, उसमें अवेलेबल नहीं है। secure folder में ही इसे मैंने इंस्टॉल किया हुआ है। भारत मैट्रिमोनी का ये जो ऐप है ये रन हो रहा है। अगर मैं यहाँ पर डबल प्रेस करूँ तो ये यहाँ पर आ गया है, क्योंकि जो भारत मैट्रिमोनी ऐप है वो मैंने secure folder में ही इंस्टॉल किया है और ये जो ऐप है यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। अगर वो ऐप यहाँ पर अवेलेबल होता तो यहाँ पर भी वो लॉन्च हो जाता, लेकिन क्योंकि वो जो ऐप है सिर्फ secure folder में है तो यहाँ पर लॉन्च नहीं होने वाला है, सीधा यहाँ पर जो होम स्क्रीन है वहाँ पर आ जाएगा। उसी प्रकार से आप व्हाट्सएप का एक अकाउंट यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं और व्हाट्सएप का एक और अकाउंट जो पब्लिक फोल्डर है वहाँ पर भी क्रिएट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको एक और एग्जाम्पल देता हूँ। ये है Instagram और ये मेरा Instagram का मेन अकाउंट है।
तो इसे मैंने पब्लिक पे रखा हुआ है और अगर मैं सिक्योर मोड में जाऊँ तो यहाँ पर भी मैंने Instagram को इंस्टॉल किया हुआ है, लेकिन मेरे पास एक और अकाउंट नहीं है। लेकिन अगर मैं चाहूँ एक और बिजनेस या फिर एक और private अकाउंट यहाँ पर मैं क्रिएट कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं जो भी करूँगा वो इस अकाउंट में ही रहने वाला है और ख़ास करके जो secure folder है उसमें ही स्टोर होने वाला है। और जब मैं यहाँ पर इससे बाहर आ जाऊँ तो ये है मेरा नॉर्मल Instagram अकाउंट। तो एक तरह से यहाँ पर आप जो भी चीज़ डालने वाले हैं वो अलग से ही स्टोर होने वाला है, जो नॉर्मल पब्लिक एरिया है उसके साथ में मिक्स नहीं होने वाला है। एक और एग्जांपल ये है कि Samsung नोट्स जो एप्लीकेशन है उसमें मान लीजिए आप अपना पार्टी प्लान बना रहे हैं, लेकिन पार्टी प्लान के अलावा आप एक सरप्राइज भी रखना चाहते हैं और उसके बारे में भी डिटेल्स आप इसी फ़ोन में स्टोर करना चाहते हैं, लेकिन जो पार्टी प्लान है वो आप नॉर्मल यूज़र्स के साथ में शेयर करना चाहते हैं, लेकिन कुछ सेलेक्टेड यूज़र्स के साथ में आप जो स्पेशल प्लान है, सरप्राइज प्लान, उसे आप शेयर करना चाहते हैं। तो ये जो secure folder है इसमें आप वो जो स्पेशल सरप्राइज़ है यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं और जो नॉर्मल पार्टी प्लान्स है वो यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। तो जस्ट इन केस, क्योंकि ये जो पार्टी प्लान है आप दूसरे लोगों के साथ में शेयर करने वाले हैं, अगर कोई आपसे फ़ोन मांगता है तो आप इमीडिएटली जो नॉर्मल मोड है स्विच करके उसे दे सकते हैं। तो ऐसे सिचुएशंस में भी ये काफ़ी काम में आ सकता है। अब मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग फीचर के बारे में बताता हूँ। ये देखिए, डबल क्लिक किया मैंने यहाँ पे और ये जो secure folder मोड है इसमें मैं चले गया हूँ। content suggestions, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो जो कंटेंट सजेशन करता क्या है कि जितने भी फोटोज़ आपने शूट किए हैं उसे स्कैन करता है और जो इमेज है उसे सेलेक्ट करता है। जैसे कि यहाँ पर मेरा जो फोटो है इसे सेलेक्ट किया हुआ है, तो इसने मुझे बताया कि ये जो पर्सन है अगर आपको private करना है तो आप कर सकते हैं। तो इसे मैंने यहाँ पर एक्चुअली सेलेक्ट किया हुआ है, तो मेरा ही फोटो को मैंने सेलेक्ट किया हुआ है। इनफैक्ट अगर मैं गैलरी में जाऊँ यहाँ पर, तो यहाँ पर मेरा फ़ोटो नहीं दिख रहा है क्योंकि जो मेरा फ़ोटो है वो यहाँ पर है। यहाँ पर जाके सिलेक्ट इमेजेस में जाके मेरा जितने भी फ़ोटोज़ हैं मैं इन्हें मूव करता हूँ secure folder में। तो यहाँ से जो मतलब कि नॉर्मल फोल्डर जो है पब्लिक फोल्डर, वहाँ से ये secure folder में चले गया है। यहाँ पर अभी देखिए दिख नहीं रहा है। और अगर मैं यहाँ पर जाऊँ गैलरी, तो यहाँ पर देखिए मेरा जो फोटोज़ है वो आ गया है। तो ये एक तरह से secure folder है, दूसरे लोगों को ये दिखेगा नहीं जब तक मैं उन्हें एक्सेस नहीं दूंगा तब तक। डबल प्रेस और यहाँ पर जो अन्य फ़ोटोज़ हैं वो है। अब मान लीजिए कि मैं नॉर्मल मोड में हूँ और मैं यहाँ पर कैमरा मोड में जाता हूँ और मैं मेरा एक सेल्फी अभी खींचता हूँ। तो ये लीजिए मेरा सेल्फी अभी अभी मैंने इसे खींचा हुआ है और मैं यहाँ पर फिर से सिक्योर मोड में जाता हूँ और यहाँ पर जो कंटेंट सजेशन है, इनफैक्ट यहाँ पर जाने से पहले मैं गैलरी में जाता हूँ, यहाँ पर जो मेरे फ़ोटोज़ हैं वो है और मैं यहाँ पर डबल प्रेस करता हूँ और यहाँ पर मेरा ये जो फ़ोटो है जो मैंने नॉर्मल मोड में शूट किया है वो यहाँ पर आ गया है। मैं फिर से secure folder में जाता हूँ, इनफैक्ट यहाँ पर secure folder में जाता हूँ, कंटेंट सजेशन में जाके रिफ़्रेश करता हूँ। अब ये फिर से जो इमेजेस है, नया इमेजेस, उसे एनालाइज करेगा। इसने सेलेक्ट किया है वन इमेज और उसे एनालाइज कर रहा है और यहाँ पर मुझे अब मेरा जो फ़ोटो है वो दिखा देगा कि मतलब कि वो जो मेरा फ़ोटो है जिसे मैंने यहाँ पर आइडेंटिफाई किया हुआ है उसे ये कहेगा, देखिए सेलेक्ट किया है इसने, तो ये जो फ़ोटो है मुझे बता रहा है कि इसे मुझे secure folder में मूव करना है क्योंकि ये मैंने सजेस्टेड लिस्ट में डाला था। तो यहाँ पर सेलेक्ट करके ये देखिए यहाँ पर, और मैं उसके बाद में डन करके इसे मूव कर सकता हूँ। तो इस प्रकार से ये जो एआई एल्गोरिदम है, ऑटोमेटिकली जो सेंसिटिव फ़ोटोज़ हैं आप उन्हें आपका जो private फोल्डर है उसमें मूव कर सकते हैं। यहाँ पर उदाहरण के तौर पे मैंने मेरा जो इमेज है उसका उपयोग किया है। किसी भी पर्सन का फ़ोटोज़ को आप अगर आप चाहें तो private फोल्डर में मूव कर सकते हैं और इसके लिए ये जो content suggestions है ये काफ़ी काम में आता है, क्योंकि कभी कभार हम जब फ़ोटोज़ खींचते हैं तो हमें ध्यान नहीं रहता है कि हम secure folder मोड में हैं या फिर नॉर्मल मोड में हैं। तो इस प्रकार से आप दो लाइफ जी सकते हैं एक ही स्मार्टफोन पर सिर्फ डबल प्रेस करके। दोस्तों ये जो alt z life feature है, आशा करता हूँ कि आप लोगों को काफ़ी पसंद आया होगा। आज की तारीख में हर एक इंसान के पास कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट डेटा होता है और ज़्यादा करके जो लोग हैं वो जो डेटा है किसी दूसरे व्यक्ति के साथ में शेयर नहीं करना चाहते हैं और ख़ास करके जो मोबाइल फ़ोन्स हैं उनमें अक्सर आपको वो डेटा मिल जाता है, जैसे कि आपका पासपोर्ट हो सकता है, पैन कार्ड हो सकता है, इनकम टैक्स रिटर्न्स हो सकता है। तो ये जो डेटा है आप secure folder में डाल सकते हैं अगर आपके पास Samsung Galaxy स्मार्टफोन है तो। और ये जो alt z life feature है एकदम कन्वीनियंट फीचर है। डबल प्रेस करते ही जो स्मार्टफोन है उसे आप private टू पब्लिक बना सकते हैं या फिर पब्लिक टू private कर सकते हैं। और ख़ास करके जो content suggestions एल्गोरिदम है ये भी काफ़ी हद तक आपकी मदद करता है आपके private डेटा को private रखने के लिए। तो दोस्तों ये जो alt z life feature है आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए।